हमारे YouTube channel MS medicine पर, और मैं बोल रहा हूं आपका दोस्त डॉक्टर मोहसिन हुसैन। दोस्तों, आज मैं आपको पिसा हुआ kanch अगर कोई व्यक्ति खा लेता है या कोई बच्चा अगर धोखे से पिसा हुआ kanch खा लेता है तो उसके बारे में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा, जैसे कि उसके लक्षण किस तरीके से नज़र आते हैं, या फिर उसका हम घरेलू इलाज किस तरीके से कर सकते हैं, या फिर दोस्तों उसका हम मेडिसिन द्वारा किस तरीके से इलाज कर सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा। दोस्तों, इससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी दबाइए ताकि आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, चलो चलते हैं इसके लक्षणों की ओर। दोस्तों, इसके लक्षण कुछ इस प्रकार हैं कि यदि अगर कोई भी बच्चा या कोई बड़ा व्यक्ति अगर पिसा हुआ kanch खा लेता है और पिसा हुआ kanch इतना बारीक है कि वो पीस के कपड़ छान अगर किसी ने करके रखा हो और उसको अगर कोई व्यक्ति खा लेता है दोस्तों, तो उसके कोई खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा मोटा kanch खा लेता है तो उससे दोस्तों हमें बहुत से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। जैसे कि दोस्तों उसके मुंह में बहुत ज़्यादा खुश्की आ जाती है, उसको प्यास बहुत ज़्यादा लगने लगती है और दोस्तों पेशाब उसको बहुत ज़्यादा कम आता है। और दोस्तों देखा जाता है कि उसको जो है मल त्याग की इच्छा बहुत ज़्यादा होती है और दोस्तों मल में उसके जो है मिला हुआ खून भी आता है। और दोस्तों कभी-कभी देखा जाता है कि थोड़े मांस के कतरे भी जो है मल के द्वारा निकलते हैं और दोस्तों मल के द्वारा kanch भी निकलता हुआ दिखाई देता है। क्योंकि दोस्तों पिसा हुआ kanch अगर कोई व्यक्ति खा लेता है तो उससे जो है उसका आमाशय जो है कट जाता है, डिफेक्ट हो जाता है और दोस्तों आंतें भी बहुत सी कट जाती हैं, जिसकी वजह से जो है दोस्तों मल द्वारा मल के साथ जो है kanch तो आता ही आता है और कतरे जो है जो kanch की वजह से कटते हैं वो आ जाते हैं। और दोस्तों ब्लड जो है वहाँ से जो कटी हुई जगह होती है वहाँ से ब्लड छूटने लगता है, तो उसकी वजह से दोस्तों ब्लड भी आने लगता है। दोस्तों और मरीज़ को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होने लगती है, पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है। और दोस्तों देखा जाता है कि अगर मरीज़ का ठीक तरीके से इलाज या ट्रीटमेंट नहीं किया गया, दोस्तों देखा जाए तो इसका ट्रीटमेंट कोई ख़ास तौर से ठीक तरीके से नहीं हो पाता है, क्योंकि इससे मरीज़ की बहुत ज़्यादा गंभीर हालत हो जाती है। दोस्तों फिर भी इसके जो है उपचार बहुत लाभदायक होते हैं। यदि अगर मरीज़ का समय पे उपचार किया जाए तो मरीज़ जो है सही भी हो जाता है। दोस्तों अंत में दोस्तों अगर व्यक्ति कोमा में पहुंच गया है तो उससे दोस्तों उसकी मृत्यु भी हो सकती है। दोस्तों ये सब थे इसके लक्षण। अब जो है मैं दोस्तों इस, इसके घरेलू इलाज के बारे में और मेडिसिन इलाज के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा। दोस्तों चलो चलते हैं इसके इलाज की ओर।
दोस्तों इसका इलाज कुछ इस प्रकार है कि यदि अगर किसी बच्चे ने या फिर किसी बड़े ने अगर पिसा हुआ kanch खा लिया है तो देखा जाता है कि घर के परिवार के सब लोग परेशान हो जाते हैं कि अब क्या करा जाए, किस तरीके से। क्योंकि दोस्तों अगर कोई भी दवाई आप किसी भी तरीके की खाओगे तो ऐसा तो है नहीं कि kanch आपके पेट में घुल जाएगा, ऐसा तो होता नहीं है। लेकिन दोस्तों बहुत ज़्यादा चक्कर में आ जाते हैं घर के भी, परिवार के भी कि यार अब क्या करें, किस तरीके से इसकी मेडिसिन करें कि मतलब kanch बाहर निकल जाए। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको कुछ उपचार बताऊंगा। जैसे कि दोस्तों अगर किसी बच्चे ने या फिर किसी बड़े ने अगर kanch खा लिया है तो उसको पके केले दें, जो केले की फली होती हैं पकी हुई, वो उसको ज़्यादा से ज़्यादा खिलाएं। और दोस्तों उबले हुए आलू भी बहुत ज़्यादा लाभदायक होते हैं, वो भी ज़्यादा से ज़्यादा खिलाएं। और दोस्तों चावल की खिचड़ी, चावल की खिचड़ी भी दोस्तों हम खिला सकते हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है। और दोस्तों इसमें जो है अंडे की सफ़ेदी जो होती है वो भी हम मरीज़ को दे सकते हैं। और दोस्तों चिकनी और भारी चीज़ें हम उसको खिलाते रहें। ये दोस्तों हम इसलिए खिलाते हैं क्योंकि मरीज़ ने जो kanch खाया है उसकी वजह से जो है उसका आमाशय और आंतें कटने के बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं। तो अगर आप इस तरीके की उसको चिकनी और भारी चीज़ खिलाओगे तो दोस्तों उससे जो है मरीज़ के जो है जो मल आएगा तो उससे जो है बहुत आराम के साथ मल आ जाएगा। और दोस्तों आंतें भरपूर पूरी भरी रहेंगी तो उससे जो है आंतें कटने के चांस बहुत ज़्यादा कम रहते हैं। दोस्तों इसलिए हम ये सब चीज़ मरीज़ को देते हैं और बाकी चीज़ दोस्तों मरीज़ को ना दें। और दोस्तों इसमें जो है अगर मरीज़ को बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है तो उसको जो है दोस्तों हम जो है बर्फ़ लें और बरस जैसे बर्फ़ की टिक्की आती है दोस्तों, तो उसको जो है हम मरीज़ को बर्फ़ चूसाते रहें जिससे कि उसको प्यास ना लगे। और दोस्तों इसमें जो है हम मेक सल्फ जो है जल में घोल कर दे सकते हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा मरीज़ को जो है रिलीफ मिलने के चांस रहते हैं। और दोस्तों दर्द के लिए जो है हम उसको 2.5% सोडियम साइट्रेट जो है 50 एम एल आई भी हम उसको लगा सकते हैं दोस्तों, उससे बहुत ज़्यादा मरीज़ को रिलीफ मिलेगा। और दोस्तों मॉर्फिन का इंजेक्शन हम दर्द के लिए लगा सकते हैं दोस्तों, उससे भी बहुत ज़्यादा मरीज़ को रिलीफ मिलता है। दोस्तों ये थे इसके उपचार और इलाज। दोस्तों ऐसी ही वीडियो मैं जो है अपने चैनल पर बनाता रहता हूं। दोस्तों अगर आपको ऐसी वीडियो देखना अच्छा लगता है दोस्तों, ये जो है वीडियो मैं ऐसी बनाता हूं दोस्तों कि कभी ना कभी आपका ऐसी चीज़ों से जो है कभी ना कभी चांस पड़ सकता है कि घर में या परिवार में या मोहल्ले में कोई भी व्यक्ति इस कोई कभी भी इस तरीके का हादसा हो सकता है। तो दोस्तों आप तुरंत उसका उपचार कर लें, कोई भी व्यक्ति उसको उल्टी उल्टी सीधी चीज़ यूज ना कराएं जिससे कि मरीज़ की गंभीर हालत हो जाए। दोस्तों अगर आपने वीडियो देखा होगा तो आप मरीज़ को ठीक तरीके से और सही चीज़ खिला सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।
और बेल आइकन घंटी दबाइए ताकि आने वाली हर एक वीडियो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, अगर इससे रिलेटेड, रोग से रिलेटेड या किसी मेडिसिन से रिलेटेड आप अगर कोई भी बात मुझसे बूझना चाहते हैं, कोई मेडिसिन को बूझना चाहते हैं, कोई भी रोग को बूझना चाहते हैं दोस्तों, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपकी बात का बहुत जल्द से जल्द जवाब दे सकूं।